नमस्कार, स्वागत है आपका दोस्तों हमारे चैनल जियो we news में। दोस्तों हाल फिलहाल की खबरों में सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण खबरें हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। तो दोस्तों आइए उससे पहले जान लेते हैं आज की हेडलाइंस में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे भारत ने दी पाकिस्तान को सलाह, नहीं मानने पर होगा लाखों करोड़ों का नुकसान। जी हां दोस्तों, खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए दोस्तों हम आपको बताएंगे बिहार में लगे हैं केंद्रीय मंत्री राम विलास पासवान के लापता होने के पोस्टर, पंद्रह हजार का इनाम रखा गया है। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बताएंगे केजरीवाल सरकार का बड़ा तोहफा, गरीब छात्रों को मिलेगी सौ प्रतिशत स्कॉलरशिप। जी हां दोस्तों, खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए दोस्तों हम आपको बताएंगे अमेरिका ईरान के बीच बढ़ गई है तनातनी, भारत ने ईरानी हवाई क्षेत्र में उड़ान को रोका है। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बताएंगे प्रधानमंत्री modi ने बड़े अर्थशास्त्रियों के साथ की है बैठक, बजट में दिख सकता है बड़ा असर। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें चीफ जस्टिस ने प्रधानमंत्री modi को लिखी चिट्ठी, हाई कोर्ट के जजों की रिटायरमेंट उम्र पैंसठ साल तक की मांग की है। जी हां दोस्तों, खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए दोस्तों हम आपको बता दें स्मृति ईरानी ने साधा है rahul gandhi पर सीधा निशाना, कहा पांच साल लापता रहे थे नामदार लोग। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें पश्चिम बंगाल में नहीं रुक रही है हिंसा, भाटपारा में फिर से हुआ झड़प, कई लोग जख्मी हो गए। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए दोस्तों यदि अभी तक आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले और घंटी बटन को जरूर से दबा दे ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे और दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। जी हां दोस्तों, आइए जानते हैं खबरों को विस्तार से। दोस्तों उससे पहले आप वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। जी हां दोस्तों, केजरीवाल सरकार का बड़ा तोहफा, गरीब छात्रों को मिलेगी सौ प्रतिशत की स्कॉलरशिप। जी हां दोस्तों, दिल्ली की आम आदमी पार्टी सरकार ने छात्रों को बड़ा तोहफा दिया है। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने ऐलान किया है कि जिस परिवार की सालाना इनकम एक लाख रुपए से कम है उनको फीस की सौ फीसदी स्कॉलरशिप मिलेगी। यानी ऐसे लोग जिनकी फीस जमा करेंगे उनको उतने रुपए स्कॉलरशिप के रूप में फिर से वापस मिल जाएंगे। जी हां दोस्तों, जिन छात्रों के परिवार की वार्षिक इनकम एक लाख रुपए से लेकर के ढाई लाख रुपए है उनको फीस पचास प्रतिशत स्कॉलरशिप की रकम के रूप में वापस मिलेगी। इसके अतिरिक्त जिस परिवार की सालाना इनकम डेढ़ लाख रुपए से लेकर के छह लाख रुपए है उनको पच्चीस फीसदी धनराशि स्कॉलरशिप के तौर पर मिलेगी। दिल्ली सरकार के इस फैसले के गरीब छात्रों और मध्यम छात्रों के लिए बहुत बड़ी राहत मिल गई है। आपको बता दें कि इसके अलावा सरकारी स्कूल के छात्रों को सीबीएसई बोर्ड की फीस नहीं देनी होगी। अभी तक छात्रों को पंद्रह सौ रुपए सीबीएसई बोर्ड की फीस देनी पड़ती थी। दिल्ली के त्यागपथ स्टेडियम में बारहवीं कक्षा के टॉपर बनने वाले छात्रों के सम्मान समारोह में मनीष सिसोदिया ने ऐसा ऐलान किया है। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें बिहार में लगे हैं केंद्रीय मंत्री राम विलास पासवान के लापता होने के पोस्टर, पंद्रह हजार रुपए का रखा गया है इनाम। जी हां दोस्तों, बिहार के केंद्रीय खाद्य और सार्वजनिक मंत्री रामविलास पासवान के लापता होने के पोस्टर और बैनर लगाए गए हैं। बिहार के वैशाली जिले के हरिवंशपुर गांव में लगाए गए इन पोस्टर और बैनरों में लिखा गया है कि लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष रामविलास पासवान को खोजकर लाने वाले को पंद्रह हजार रुपए का इनाम दिया जाएगा। पोस्टर में यह भी लिखा गया है कि मंत्री जी जरा ऐसी से बाहर निकलिए, हमारी हालात देखिए। जी हां दोस्तों, एक पोस्टर में और लिखा गया है कि पानी से हाहाकार, हमारा सांसद फरार। इसके अलावा स्थानीय विधायक के लापता होने से भी पोस्टर और बैनर लगाए गए हैं। इसमें लिखा गया है कि विधायक का पता लगाने वाले को पांच हजार रुपए का इनाम भी दिया जाएगा। यह पोस्ट स्थानीय लोगों ने लगाया है। इस लोगों का आरोप है कि यहां तक सात बच्चों की मौत अभी तक हो चुकी है, लेकिन अब तक कोई भी सांसद यहां पर नहीं आया है। इन बच्चों की मौत का पर रामविलास पासवान और स्थानीय विधायक भी नहीं पहुंचे हैं। स्थानीय लोगों में काफी गुस्सा है। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि भारत ने दी पाकिस्तान को सलाह, नहीं मानने पर होगा लाखों करोड़ों का नुकसान। जी हां दोस्तों, भारत ने पाकिस्तान की बड़ी हिदायत देते हुए कहा है कि अगर वह अभी भी नहीं संभला तो उसे बड़े नुकसान से कोई नहीं बचाएगा। भारत की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि पाकिस्तान एफटीएफ की ओर से की गई सभी हिदायत को सितंबर तक प्रभावी तरीके से लागू करेगा और अपनी धरती से आतंकवाद और आतंकी फाइनेंसिंग को पूरी तरीके से खत्म कर देगा, तो उनको ब्लैकलिस्ट होने का खतरा टल जाएगा। आपको बता दें कि शुक्रवार की रात को फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी एफएटीएफ की बैठक में पाकिस्तान की ग्रे लिस्ट में शामिल करने का भी फैसला किया गया है और साथ ही यह भी कहा गया है कि अगर पाकिस्तान ने सितंबर तक ठोस कदम नहीं उठाया तो उसे ब्लैक लिस्ट में रख दिया जाएगा। ग्रे लिस्ट में शामिल होने से पाकिस्तान को दस हजार डॉलर का नुकसान हो चुका है। आपको बता दें कि भारत ने कहा है कि पाकिस्तान से आशा करता है कि वह फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी एफएटीएफ कार्य योजना को सितंबर तक प्रभावी तरीके से लागू करेगा और उसकी धरती से उत्पन्न होने वाले आतंकवाद तथा आतंकी फंडिंग संबंधित वैश्विक चिंताओं को दूर करने के लिए ठोस सत्यापन योग्य और विश्वसनीय कदम उठाएगा। इससे पहले भी एफएटीएफ की बैठक में आतंकवाद को पनाह देने के चलते पाकिस्तान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की गई है और उसे दोबारा ग्रे लिस्ट में डाल दिया गया है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि एफएटीएफ आखिर है क्या। यह दुनिया भर के आतंकी संगठनों को दी जाने वाली वित्तीय मदद पर नजर रखने वाली इंटरनेशनल एजेंसी है। यह Asia Pacific group money laundering, terror funding, जनसंहार करने वाली हथियारों को खरीदने के और होने वाली वित्तीय लेन देन को रोकने वाली यह एक संस्था है। इस संस्था के रिपोर्ट के आधार पर एफएटीएफ कार्रवाई करती है। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि प्रधानमंत्री modi ने बड़े अर्थशास्त्रियों के साथ की है बैठक, बजट में दिख सकता है बड़ा असर। जी हां दोस्तों, 5 जुलाई को आम बजट 2019 और 20 बजट पेश करने से पहले ही प्रधानमंत्री narendra modi ने वर्तमान आर्थिक स्थिति पर अर्थशास्त्रियों और अलग-अलग सेक्टर के विशेषज्ञों के साथ बातचीत की है। इसमें सुझाव और विचारों पर ध्यान रखा गया है। नीति आयोग द्वारा आर्थिक नीति द रोड अहेड थीम का आयोजन इंटरेस्ट सत्र में 40 से अधिक अर्थशास्त्रियों और अन्य विशेषज्ञों ने इसमें भाग लिया है। प्रधानमंत्री modi की ओर से जारी एक विज्ञप्ति में कहा गया है कि सत्र के दौरान प्रतिभागियों ने मैक्रो अर्थव्यवस्था और रोजगार, कृषि और जल संसाधन, निर्यात, शिक्षा और स्वास्थ्य के आर्थिक विषयों पर पांच अलग अलग समूहों में अपने विचार साझा किए हैं। प्रधानमंत्री modi ने अर्थव्यवस्था के विभिन्न पहलुओं पर सभी प्रतिभागियों को उनके सुझाव और टिप्पणियों के लिए धन्यवाद दिया है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री narendra modi सरकार ने दूसरे कार्यकाल का पहला बजट 5 जुलाई को पेश होगा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण पेश करेगी। आपको बता दें कि पहली 1 फरवरी को narendra modi सरकार ने अंतरिम बजट पेश किया था। बताया जा रहा है कि बजट से पहले ही अर्थशास्त्रियों और अलग अलग सेक्टर के विशेषज्ञों के साथ प्रधानमंत्री modi ने अहम बैठक कर ली है। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि चीफ जस्टिस ने प्रधानमंत्री modi को लिखी चिट्ठी, हाईकोर्ट के जजों की रिटायरमेंट उम्र पैंसठ साल की मांग की है। जी हां दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने प्रधानमंत्री narendra modi को चिट्ठी लिख करके जजों की संख्या बढ़ाने और हाईकोर्ट जजों की सेवानिवृत्ति की उम्र बढ़ाकर के पैंसठ वर्ष करने का अनुरोध किया है। सीजेआई रंजन गोगोई ने प्रधानमंत्री के उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों के सेवानिवृत्त न्यायाधीशों की क्रमशः जो संविधान के अनुच्छेद 128 और 243 ए के तहत संविधान नियुक्ति करने के लिए अनुरोध किया है, ताकि बरसों से लंबी पड़े मुकदमों का निपटारा किया जा सके। प्रधान न्यायाधीश ने कहा है कि शीर्ष न्यायालय में लगभग अंठावन हजार छह सौ उनसठ मामले निलंबित हैं और नए मामले दर्ज होने के चलते इस संख्या की वृद्धि दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। उन्होंने कहा है कि न्यायाधीशों की कमी के चलते ही कानून के सवाल से जुड़े अहम मामले फैसले करने के लिए जरूरी संख्या में संविधान पीठ गठित नहीं किया जा रही है। उन्होंने लिखा है कि अगर आप याद करिए कि करीबन तीन दशक पहले ही उन्नीस में उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की मंजूरी उम्र संख्या बढ़ाकर के 18 से लेकर के 26 वर्ष की गई थी और फिर से दो दशक के बाद 2009 में इसे बढ़ाकर प्रधान न्यायाधीश सहित 31 किया गया था ताकि मामलों के निपटारे तेजी से लाए जा सके। जी हां दोस्तों, रंजन गोगोई ने अनुरोध किया है कि मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि कृपया इस पर शीर्ष प्राथमिकता के आधार पर विचार करें ताकि उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाई जा सके और यह अधिक प्रभावी ढंग से काम कर सकेंगे। क्योंकि समय पर न्याय मुहैया कराने के अपने अंतरिम लक्ष्य को पाने में इसे लंबे समय का सफर लग जाता है। प्रधान न्यायाधीश ने अब तक तीन पत्र लिखे हैं। उन्होंने कहा है कि उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों के कैडेट का आकार अतीत में बढ़ा है, फिर भी शीर्ष न्यायालय में इनके अनुपात में न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि नहीं हुई है। सीजेआई ने दूसरे पत्र में प्रधानमंत्री modi को एक संविधान संशोधन विधेयक लाने पर विचार करने को कहा है ताकि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति उम्र बढ़ाकर के बासठ वर्ष से पैंसठ वर्ष की जाए। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि स्मृति ईरानी ने साधा है rahul gandhi पर निशाना, कहा है पांच साल लापता रहे थे नामदार लोग। जी हां दोस्तों, केंद्रीय मंत्री और अमेठी के सांसद स्मृति ईरानी ने कांग्रेस अध्यक्ष rahul gandhi पर सीधा निशाना साधते उन्होंने कहा है कि नामदार लोग यहां से सांसद चुने जाने के बाद पांच साल लापता रहते थे।
और अमेठी की जनता यहाँ से दिल्ली तक चिराग लेकर के उन्हें खोजती थी। स्मृति ने अपने दो दिवसीय अमेठी दौरे के पहले दिन ही एक जनसभा में rahul gandhi पर सीधा निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि नामदार लोग यहाँ से सांसद चुनकर जाने के बाद पांच साल लापता रहते थे। अमेठी की जनता चिराग लेकर के यहाँ से दिल्ली तक खोजती, फिर भी वे नहीं मिलते हैं। उन्होंने कहा है कि अमेठी की जनता के फैसले की गूंज पूरी दुनिया में सुनाई दी है। अमेठी की जनता ने नामदारों की विदाई पर विश्वास को चुना है। एक सामान्य परिवार के सदस्य में अमेठी ने मौका दिया है। पूरा ईमानदारी से सेवा करूंगी। स्मृति ने कहा है कि लोकतंत्र नामदारों के लिए नहीं है, इनका प्रमाण अमेठी ने दे दिया है। अमेठी में चार लाख लोगों ने कांग्रेस को वोट दिया है, लेकिन मैं विश्वास से उनको कोई भेदभाव नहीं करती हूं। जिनने वोट दिया है और जिन्होंने वोट नहीं दिया है, सब मैं उनके साथ हूं। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल में नहीं रुक रही है हिंसा, भाटपाड़ा में फिर से हुआ झड़प, कई लोग जख्मी। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल में हिंसा रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। अब तक उत्तर 24 परगना जिले में भाटपाड़ा इलाके में एक बार फिर से दो विपक्षी दलों में झड़प हो गई है। जी हां दोस्तों, यहां धारा 144 लगा दी गई है। पुलिस ने उपद्रवी भीड़ को तितर-बितर करने के लिए लाठीचार्ज भी किया है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि भाजपा के एक केंद्रीय प्रतिमंडल के इलाके का दौरा करने जाने के कुछ देर बाद यह झड़प हो गई। जैसे ही प्रतिमंडल वहां से रवाना हुआ तो दो समूह एक दूसरे के नेतृत्व वाला दूसरा तृणमूल कांग्रेस का में झड़प हो गई और इस दौरान दोनों तरफ से देसी बम चलाए और पथराव भी किए गए हैं। इस घटना में कुछ लोग घायल हो गए हैं। आपको बता दें कि दो लोग इसमें मर गए।